दोस्तों, ये देखिए, यहाँ पर जो पराठा है कितने अच्छे से फूला हुआ है, एकदम बैलून की तरह। तो आज हम इस फूले हुए मटर के पराठे को तैयार करेंगे, वो भी कुछ टिप्स का इस्तेमाल करके। अगर आप भी मेरे बताए हुए टिप्स का इस्तेमाल करके ये मटर के पराठे बनाएँगे तो आपके पराठे भी प्रॉपर तरीके से फूलेंगे, खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होंगे और घर में बच्चों से लेके बड़ों तक सबको बहुत पसंद आएँगे। तो चलिए साथ में मिलके बनाना शुरू करते हैं सर्दियों के स्पेशल मटर के पराठे। सबसे पहले पराठों के लिए आटा लगाएँगे तो एक परात में मैंने चार कप गेहूँ का आटा लिया हुआ है और आटे में डाल देंगे हम आधा चम्मच नमक। इतने आटे में चार लोगों के लिए पराठे बनके तैयार हो जाएँगे। नमक को मिला दिया है और इसमें अब हम पानी डालकर इसका आटा लगाएँगे। ध्यान रखें कि जो आटा लगाएँ एकदम सॉफ्ट लगाएँ, रोटी वाला लगाएँ, टाइट ना लगाएँ, नहीं तो पराठे फटेंगे और अच्छे से नहीं फूलेंगे। ये यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके मैंने पानी डाला है और आटे को मैंने अच्छे से बाइंड कर लिया है। आटे को अच्छे से बाइंड करने के बाद अब हमें इसको लगभग 10 मिनट तक फुलाना है। तो जब तक आटा फूल रहा है हम दूसरी तैयारी करते हैं। तो मैंने यहाँ पर ली है दो कप फ्रेश मटर और अब हमें इस मटर को एक ग्राइंडिंग जार में डालना है क्योंकि इसको हमें पीसना है। मटर को जार में डालने के बाद इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा पानी, लगभग एक चौथाई कप। बिना पानी के मटर अच्छे से नहीं पिसेगी, इसलिए पानी का इस्तेमाल ज़रूर करें। और अब हमें मटर को अच्छे से पीस लेना है, इसका महीन पेस्ट बना लेना है। साइड में यहाँ पर थोड़ी सी मटर और बची हुई है, उसको भी मैं पीस के रख लूँगी। मटर पीसने के बाद चलिए चलते हैं गैस की तरफ और पैन में डालते हैं चार चम्मच तेल और तेल को कर लेते हैं गरम। तेल गरम होने के बाद इसमें डाली है मैंने एक चौथाई चम्मच हींग। हींग ज़रूर डालें। साथ ही साथ डालेंगे एक चम्मच जीरा। थोड़ा सा इनको हम तड़कने देंगे। जीरा यहाँ पर भुन चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज को हम हल्का सा ग्लॉसी करेंगे। ये जो मटर के पराठे हैं इसमें प्याज ज़्यादा ब्राउन अच्छी नहीं लगती है तो इसको आप थोड़ा सा ही भूनें, हल्का सा ग्लॉसी कलर का। ये हमारी प्याज भुन गई है, हल्की ग्लॉसी हो गई है तो इसमें डाल दूँगी मैं पिसी हुई मटर। और अब हम इस मटर को लगभग पाँच मिनट तक इसी तरीके से अच्छे से भूनेंगे। मटर जैसे ही अच्छे से भुनेगी ये अपने आप ही थिक हो जाएगी। यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं तो अब मैं इसमें कुछ और ऐसी चीज़ें डालूँगी जिससे जो मटर के पराठे और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे। तो डाला है मैंने यहाँ पर तीन चम्मच बेसन, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच नमक।
और अब हमें यहाँ पर इस मसाले को, यानी कि जो स्टफिंग वाला मसाला है, इसको पाँच मिनट तक अच्छे से भूनना है। जैसे जैसे यहाँ पर ये जो मसाला है भुनेगा, जो स्टफिंग है अपने आप थिक हो जाएगी। तो ऐसे लगातार चलाते हुए इसको भूनें, नहीं तो ये जल जाएगी और स्टफिंग हमारी ख़राब हो जाएगी। ये पाँच मिनट हो गए हैं, हमारी स्टफिंग बनके तैयार हो गई है, अच्छे से थिक हो गई है। इसको कर लूँगी मैं रूम टेम्परेचर पे पूरी तरीके से ठंडा। ठंडा होने के बाद इसका जो टेक्सचर है और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा। ये देखिए, स्टफिंग हमारी पूरी तरीके से ठंडी हो गई है। इसको हम थोड़ा सा ऐसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद देखिए कितने प्रॉपर तरीके से ये बन गई है। यहाँ पर जो हमारा आटा है वो भी अच्छे से फूल गया है। तो इसको मैं एक से दो बार ऐसे मसल दूँगी और मसलने के बाद इसमें डालूँगी मैं एक कप सूखा आटा परथन के लिए। हाथों को करेंगे तेल से ग्रीस, डो में से ले लेंगे हम पोर्शन। तो जो पोर्शन है मैं छोटे साइज़ का ही ले रही हूँ, जितनी मैं बड़ी रोटी बनाती हूँ उतना बड़ा ही मैंने यहाँ पर ये पोर्शन तोड़ा है और इसका पेड़ा बना लिया है। और अब इसके ऊपर लगाया है सूखा आटा। बेलन की मदद से इसको हमें हल्का सा पूड़ी के आकार का बेल लेना है। पूड़ी बनाने के बाद इसके बीचों बीच रखेंगे तैयार की हुई स्टफिंग। इसकी मैंने बॉल बना के रख के इसमें रखी है और दबा देंगे अच्छे से। दबाने के बाद ऊपर की लेयर को हमें अच्छे से बंद करते हुए इसको गोल गोल पेड़े का आकार दे देना है। और अब हम इसके ऊपर डालेंगे सूखा आटा। उंगलियों की मदद से अब हमें इसको थोड़ा सा ऐसे फ्लैट कर लेना है। ऐसा करने से जो स्टफिंग है ना, वो चारों तरफ अच्छे से फैल जाएगी। बस ऐसा करने के बाद बेलन की मदद से हमें इसको बेल लेना है और तैयार कर लेना है गोल गोल पराठा। ये हमारा पराठा बनके तैयार हो गया है। चलिए इसको हम सेक लेते हैं। तवा मैंने पहले से ही गरम करके रखा हुआ है, तो गरम गरम तवे पे हमें पराठे को डाल देना है। और अब हमें यहाँ पर एक ट्रिक का इस्तेमाल करना है कि ये जो पराठा है इसको पहले दो से तीन बार तवे पे ही अच्छे से सेक लेना है। अगर आप इस तरीके से कोई भी स्टफिंग वाले पराठे बनाएंगे तो आपके पराठे भी गारंटी से फूलेंगे। सेकने के बाद अब मैं इसके ऊपर लगाऊंगी तेल। ये देखिए, तेल लगाते ही पराठा कैसे फूलने लगा है, एकदम बैलून के जैसा। एक साइड मैंने तेल लगा दिया है, अब मैं इसको पलट लूंगी और पलटने के बाद दोनों तरफ इसके तेल लगाते हुए पराठे को हमें सेक लेना है। ये देखिए दोस्तों, कितना बढ़िया यहाँ पर पराठा सिक रहा है। और अब हमें एक काम और करना है कि स्पैचुला की मदद से इसके किनारों को ऐसे दबा देना है। ऐसा करने से जो किनारे हैं वो भी अच्छे से सिक जाएंगे। ये हमारा पराठा बन गया है। तो इसी तरीके से मैं आपको और पराठे भी सेक के दिखा देती हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर एक नहीं, दो नहीं, सारे पराठे ऐसे ही बैलून के जैसे फूल रहे हैं। तो आप भी मेरी बताई हुई ट्रिक का अगर इस्तेमाल करेंगे तो आपके पराठे भी एकदम प्रॉपर फूलेंगे।
ये यहाँ पर सारे पराठे बन के तैयार हो गए हैं। पराठों को सर्व किया है मैंने दही के साथ। आप चाहे तो चटनी या फिर अचार के साथ भी खा सकते हैं। काटने के बाद मैं आपको इसकी स्टफिंग चेक करा देती हूँ। ये देखिए, स्टफिंग भी कोने कोने में फैली हुई है और बहुत ही बढ़िया मटर का पराठा बनके तैयार हुआ है। तो आप भी मेरे बताए हुए तरीके से इस पराठे को ज़रूर ट्राई करें। कैसी लगी आपको आज की रेसिपी मुझे कमेंट करके बताएँ। मिलेंगे आपके साथ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।